स्वागता जी आप सभी स्टूडेंट्स का एक बार फिर आज के इस खास शो में हमारे साथ अनीता भंडराल जी हैं जो की लैंडमार्क इमिक्रिशन के वीजा एक्सपर्ट है अनीता जी आपका स्वागता है सुआज तॉपिक बड़ा इंपॉर्टन्ट है एक बार से मई इंटेक के लिए कौन से बड़े कॉल्जेज ओपन है में जैसे अनीता जी हमें बता रहे थे के सबसे चोटा इंटेक होता है कनेडा में सब्टेम्बर इंटेक सबसे बढ़ा होता है और मई नीटेक दूसरे सीट्स बहुत ज्यादा कम हैं अगर महीं इंटेक की सीट्स बहुत ज्यादा कम है तो जनुरी में डेफर होने वाले स्टूडेंट्स भी काफी होंगे क्योंकि एक बड़ा नंबर students का लगातार Canada से defer होके आ रहा है ऐसे में mind take की seats और कम होगी अब क्या mind take के लिए immediate apply करना जुरूरी है या आप January intake के बिल्कुल pass आके mind take apply करेंगे अगर ऐसा करेंगे तो बड़ी संभावना है कि आपको mind take में भी offer letter ना मिले लेकिन हम present की बात करेंगे अभी mind take का क्या situation है offer letters कितने दिनों में आ रही हैं क्या अच्छे courses available हैं जो student की variable education के हिसाब से उनको suit करते हों यह तमाम issue है जिन पे हम बात करेंगे और कौन से बड़े colleges mind take के लिए open है यह issue भी आज के show में हम उठाएंगे हमारे साथ अनीता जी है अनीता जी सबसे पहले मैं जानना चाहूंगा कि कौन से बड़े-बड़े colleges है main take के लिए जो अभी open है सरकारी है और अच्छे है जी हां सर अभी अगर हम बात करते है public colleges की तो Ontario में maximum सारे colleges available है main take के लिए जैसे Conistoga college is very good college आपका Northern college is available Cambrian college में भी seats available है Fleming college में seats available है so loyalist college की अगर आप बात देखो तो उनके पास कुछ seats May के लिए अवैलेबल है कुछ September 23 के लिए अगर मैं बात करते हूँ Vancouver की तो हमारे पास Capilano University is available Nova Scotia की बात करते हूँ Cape Britain University is available लेकिन ये सारी colleges and universities open है May 23 इंटेक में लेकिन May Intake एक सबसे छोटा Intake होता है मतलब साल का 10-15% seats available होती है मैं for example आपको बता सकते हूँ कि अगर let's suppose I take the example from Sheridan College अगर Sheridan College में किसी Intake में 300 programs available होते हैं तो May Intake में सिफ 5-10 programs available होते हैं आप खुद अनुमान लगा सकते हैं कि May Intake is the smallest intake तो अगर आपको इस टाइम पर May Intake में कोई seat मिल रही है आप वेट बिल्कुल मत कीजिए क्योंकि seats quota भी कम है programs भी कम है आप जल्दी से apply कीजिए हमारी maximum कोशिश ये रहती है कि हम जितने भी colleges में apply करते हैं वो सारे government funded colleges में apply करें उसका reason मैं आपको बता देती हूँ क्योंकि अगर आप government funded college से apply करते हैं तो आपका visa success rate बहुत अच्छा मिलेगा दूसरा उनके पास program diversification है program diversification से मेरा ये मतलब है कि अगर mechanical वाला student है तो हर government college के पास कम से कम जादा नहीं तो 5-6 courses ऐसे होंगे जो specifically उस field के लिए बने होंगे जैसे कि अगर mechanical की मैं बात करते हैं तो I'll give you the example as well कि mechanical वाला student supply chain management apply कर सकता है कि अगर वो उसका management की तरफ इंट्रस्टेड है mechatronics के लिए apply कर सकता है तो इस तरह के variation हमेशा रहते हैं same as IT वालों के लिए भी so ये एक सबसे बड़ा reason है क्योंकि हमें specialization मिल जाती है public colleges में दूसरे इनकी value जादा अच्छी रहती है इसके बाद जो हमारा हमारा जो इसके बाद इसके बाद होता है वो September तो अगर अभी आपको कोई भी seat main take के लिए मिल रही है तो without any delay apply किजिए as soon as possible इस चैंपल जो offer letters आ रहे हैं तो turn around time up 25 to 30 days मान के चलिए किसी भी colleges के so कुछ colleges हैं जिनका turn around time थोड़ा कम है so अगर आप apply करना करना चाहते हैं तो आप आएं visit करें and you can take the counseling and as per your profile हम आपकी assessment करने के बाद we can tell you the colleges for further अनिता जी कई students का ये मानना है क्योंकि live shows में कई बार students कहते रहते हैं कि जब तक January के results नहीं आते January almost complete नहीं होता तब तक हमें offer letter apply करने की क्या जुरूरत है हम थोड़ा और इंतिजार करेंगे हम December January में जाके इंटेक के लिए apply करेंगे एक धारना students में ये है क्या सचमुच अभी apply करने की जुरूरत नहीं है नहीं सर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है इस टाइम पे जो colleges है students and parents maximum इस चीज़ से बड़ा confuse होते है कि हम website पे देख रहे है college की website में course open है तो that means हमारे पास time है लेकिन अगर वो किसी counselors या किसी consultants से बात कर रहे है तो वो कहता है जो course है वो closed है अब इस चीज़ में जो confusion है मैं यहाँ पे आपकी clear करना चाहती हूँ Canada के जो applications है वो portal based होती है यानि कि जो भी application है वो portal के थ्रू जाएंगी websites are not that much updated अगर एक program है for an example अगर एक program है International Business at Lambton College यह अगर आपको website पे दिखा रहा है open तो हो सकता है यह आपको portal पे close दिखाए क्योंकि portal जो आपका होता हर minute के बाद change होता है क्योंकि उसमें एक specific quota of the seats होती है so अगर आप plan कर रहे हैं आप delay बिल्कुल मत कीजिए क्योंकि within hours जो यह seat है घंटो में, minutes में यह seats close होती जाती है तो अगर आपका है कि main take apply करना है तो जैनवरी तक मत wait कीजिए क्योंकि तब तक कुछ नहीं रहेगा so आप apply कर रहे हैं तो आप अभी plan करें and you can apply your application हम उस पे बहुत ज़दा rely नहीं कर सकते हैं चलिए, thank you so much अनिता जी तो बहुत अच्छी information अनिता जी ने भी हमको दी है main take के लिए तो मुझे लगता है कि सारे students को कई तरह की claritys इस show से हुई होगी उनको courses ना मिलें और Canada में जो इस वक्त trend है आपको वेटिंग में apply करके आपको वेटिंग में लगना पड़ेगा हलाकि results महीने सवा महीने में भी आ रहे हैं लेकिन ये depend करेगा कि main take के लिए defer कितना होता है और main take के लिए new application कितनी चली जाती है तो उसके बाद result मही के तैय करेंगे कि वो in time आएंगे या उनमें भी delay होगा फिलाल thank you so much अनिता जी कोई भी student बात करना चाहे किसीने offer letter मंगानी है 90413 90412 पूरी आप clarity लिजिए फोन किए किजिए और personal level पे आके मिली thank you so much